जैसे ही ये आदमी अपना हाँच इस पानी में डालता है तो उसका हाँच जमना शुरू हो जाता है और अगर इसमें कोई दूसरी चीज भी डालोगे तो वो तुरून से जम दाएगी दरसल ये है होट आस जिसके लिए आप 440 ग्राम बेकिंग सोडा लेकर उसमें आधा लिटर बिंगर डालकर एक से डियर घंडी के लिए रख दो फिर उसमें 100 लिटर पाइं डालकर गैस पर चला दो जब गरम होने के बाद ये ऐसा दिखने लगे तो इसका मतलब कि ये सोडिय में से टेट बन गया अब इसे जार में पदलकर ठंडा होने के लिए रख दो लेक लिए रख दो जागी